Hello friends, once again welcome back to your own YouTube channel LearningNeed. और यहाँ पे हम देखने वाले हैं computer के कुछ क्वेश्चंस जो कि मॉक टेस्ट के फॉर्म में होंगे। और मुझे पूरी उम्मीद है कि अब जो है आप computer के ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन के आंसर जो है वो देने लगे होंगे, क्योंकि कहीं ना कहीं हमने काफ़ी सारी थ्योरी भी पढ़ी, जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे वो भी पढ़े, आगे भी पढ़ेंगे और क्वेश्चंस भी मैंने बहुत सारे आपको ऑलरेडी करा दिए हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं सेशन फिर बिना टाइम वेस्ट किए। तो हमारा आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रसिद्ध ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है? Windows Vista, Mac OS X, Linux, virtual box. Correct answer इस क्वेश्चन के लिए हो जाता है आपका option number D, virtual box. ये जो है ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है, बाकी Windows Vista, Mac OS X, Linux ये सभी जो है ऑपरेटिंग सिस्टम है। और ऑपरेटिंग सिस्टम होता क्या है? ऑपरेटिंग सिस्टम एक सिस्टम सॉफ्टवेयर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, वर्चुअल बॉक्स क्या है? तो वर्चुअल बॉक्स जो है वर्चुअलाइजेशन सॉफ्टवेयर है, ये ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है। वेबसाइट एड्रेस एक यूनिक नाम होता है जो वेब को एक स्पेसिफिक ब्लैंक पर आइडेंटिफाई करता है। तो इस वेबसाइट एड्रेस जो होता है वो कहाँ पे आपको लेकर जाता है? वेब ब्राउज़र पर, वेबसाइट पर, PDA पर, लिंक पर। तो ये आपको रीडायरेक्ट करेगा या फिर ये आपको ले जाता है कोई भी पर्टिकुलर वेबसाइट पर। जो भी जिस वेबसाइट का एड्रेस होगा वो उस पर क्लिक करेंगे आप तो वो आपको कहाँ ले कर जाएगा, वेबसाइट पे ले जाएगा। या फिर अगर नहीं भी आप क्लिक करते हैं तो वो रिप्रेजेंट किसे करेगा, वो पर्टिकुलर किसी वेबसाइट को आइडेंटिफाई करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, कोई डॉक्यूमेंट प्रिंट करने के लिए ब्लैंक प्रेस कीजिए फिर एंटर प्रेस कीजिए। कुल मिला के प्रिंट कमांड का शॉर्टकट की यहाँ पे पूछा जा रहा है कि अगर आपको प्रिंट करना है तो कीबोर्ड से आप शॉर्टकट की कौन सी यूज़ करेंगे। Shift plus P, Control plus P, Alt plus P या फिर escape plus P. Print command है इसलिए ऑब्वियसली P सब में लगा हुआ है। एंड करेक्ट आंसर इसके लिए होगा, जो लोग यूज़ करते होंगे, सिस्टम पे वर्क करते होंगे, उनको बहुत अच्छे से पता होगा, कंट्रोल प्लस P होता है, जो कि हम जब कंट्रोल प्लस P press करते हैं, एंटर करते हैं या फिर सिंपली आ जाता है बॉक्स जो है प्रिंट का डायलॉग बॉक्स, वो ऑटोमेटिकली ओपन हो जाता है, एंटर करने पे प्रोसेस स्टार्ट हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, स्प्रेडशीट प्रोग्राम में बनाए जा सकने वाले चार्टों के प्रकार में सभी शामिल हैं सिवाय कौन से चार्ट के? तो देखिए स्प्रेडशीट प्रोग्राम क्या होता है, जो मैंने आपको एक एग्जांपल भी दिया था MS Excel का, बताया भी था, ऐसे ऐसे बने रहते हैं रो एंड कॉलम्स, उसमें आप अपना डाटा अरेंज करते हैं। तो अब उसमें डाटा जो भी हमने लिखा है उसको हम चार्ट के रूप में भी प्रदर्शित कर सकते हैं, चार्ट भी बना सकते हैं। तो उसमें जो है कौन कौन से चार्ट शामिल होते हैं यहाँ पे नाम लिखा है, पर इनमें से एक है जो इस टाइप का चार्ट उसमें नहीं होता है, वो आपको बताना है कि कौन सा चार्ट नहीं शामिल है, क्योंकि सिवाय लिखा है ना तो निगेटिव क्वेश्चन हो गया।
तो पाई चार्ट होता है, स्कैटर जो है वो होता है, बार चार्ट होता है, ब्लॉक चार्ट नहीं होता है। बाकी कॉलम चार्ट होता है, लाइन होता है, पाई होता है, बार होता है, एरिया होता है, स्कैटर होता है, ये सब कुछ होता है, जबकि ब्लॉक जो है वो चार्ट में शामिल नहीं है। डाटा ट्रांसमिशन की सबसे तेज स्पीड का निरूपण कौन करता है? MBPS, BPS, GBPS या KBPS? जब भी आप कोई चीज़ डाउनलोड करते होंगे तो उसमें ऐसे स्लैश करके लिखा होता होगा जैसे कितने, मान लीजिए 4 MB download हो गया है ना, टोटल कितने में से कितना डाउनलोड हुआ ये लिखा रहता है एक साइड, और एक साइड लिखा रहता है ऐसा कुछ लिखता रहता है, नंबर बढ़ता घटता रहता है और इनमें से कुछ एक चीज़ लिखी रहती है। तो वो दर्शाता है कि किस स्पीड से जो है वो आप डाउनलोड हो रहा है, किस स्पीड से डाटा ट्रांसमिशन हो रहा है। नहीं किया होगा तो अभी कुछ भी डाउनलोड करके देखिएगा तो आपको खुद ही समझ में आएगा वो चीज़ें। तो फटाफट से देखिए क्या लिखा रहता है। सो करेक्ट आंसर यहाँ पे हो जाता है आपका BPS, यानी कि क्या BPS मतलब होता है बाइट्स पर सेकंड, ठीक है, कितने बाइट पर सेकंड। अब लेकिन यहाँ पे सबसे तेज स्पीड की बात हो रही है, सबसे तेज, तो सबसे तेज जो है वो GBPS करता है। तो करेक्ट आंसर इस क्वेश्चन के लिए होता है आपका GBPS। तो हो सकता है आपको कहीं भी BPS लिखा मिले या फिर BPS, तो सबसे तेज की बात आ रही है, इस वजह से करेक्ट आंसर आपका GBPS हो जाता है। डाटा ट्रांसमिशन की स्पीड जो है वो, सिर्फ क्वेश्चन ये है, ध्यान से समझिए, सिर्फ क्वेश्चन आता है कि डाटा ट्रांसमिशन की स्पीड होती है किस में मापी जाती है, तो ये लिखना है। पूछा जाए जैसे यहाँ पे लिखा है कि सबसे तेज स्पीड का निरूपण कौन करता है, तो GBPS। Okay, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हार्ड डिस्क से डिलीट की गई फाइलें ब्लैंक में भेजी जाती हैं। जो भी फाइल आप हार्ड डिस्क में से डिलीट कर देते हैं, कुछ भी आपके computer में आपने सेव कर रखा है, डिलीट कर देते हैं, कहाँ जाती है वो? Recycle bin, floppy disk, clipboard, motherboard. Yes, तो वो रिसाइकल बिन में चली जाती है और आप उसे फिर से जो है रिस्टोर भी कर सकते हैं। जबकि अगर फ्लॉपी डिस्क से आप कोई चीज़ डिलीट करते हैं तो वो चली जाती है, अच्छे से डिलीट ही हो जाती है, कहीं नहीं स्टोर होती है, आप उसको रिस्टोर नहीं कर सकते हैं। तो हार्ड डिस्क से कुछ भी डिलीट करने पे रिसाइकल बिन पे जाता है, रिसाइकल बिन से आप उसको वापस प्राप्त कर सकते हैं। सेकेंडरी स्टोरेज मीडिया से हार्ड डिस्क में सॉफ्टवेयर प्रोग्रामों को कॉपी करने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो सेकेंडरी स्टोरेज मीडिया जैसे कि पेन ड्राइव हो गया या कुछ भी हो गया, CD है, DVD है, ठीक है, बहुत सारे सॉफ्टवेयर प्रोग्राम्स की भी CD आती है देखिए। तो इससे आप कोई भी सॉफ्टवेयर प्रोग्राम को अपने हार्ड डिस्क में यानी अपने computer में कॉपी कर रहे हैं तो ये प्रोसेस क्या कहलाएगी? Configuration, download, installation, upload.
तो क्योंकि प्रोग्राम्स को जनरली हम सॉफ्टवेयर्स को हम इंस्टॉल करते हैं अपने computer में, तो ये करेक्ट आंसर के लिए होता है आपका ऑप्शन नंबर सी, इंस्टॉलेशन कहलाता है ये पूरी प्रोसेस। प्रोसेसर के तीन मुख्य भाग हैं, कौन कौन से, ये तो समझाया हुआ है ना। ALU control unit और रजिस्टर, ALU control unit और रैम, कैश कंट्रोल यूनिट और रजिस्टर, रैम, रोम और CD ROM, sorry CD RAM. All right, यहाँ पे जो करेक्ट आंसर होता है इस क्वेश्चन के लिए वो होता है ऑप्शन नंबर बी, ALU यानी कि arithmetic and logical unit, control unit यानी जिसे हम CU के नाम से जानते हैं, और रैम जो कि एक कहीं ना कहीं टेम्परेरी मेमोरी होता है, ये CPU के सबसे ज़्यादा मुख्य भाग होते हैं। ज़्यादातर प्रोसेसिंग जो होती है वो इनके ही प्रोसेस करने का पूरा काम यही करते हैं। फिर मेमोरी यूनिट जो होता है, ठीक है, उसके अंतर्गत कहीं ना सारी मेमोरीज आ जाती हैं, वो सेव आप करके रखते हैं तो उसी में रहता है। चलिए देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन। लाइनेक्स ब्लैंक किस्म का सॉफ्टवेयर है, पहले भी हम डिस्कस कर चुके हैं लाइनेक्स के बारे में। तो लाइनेक्स किस टाइप का सॉफ्टवेयर है ये आपको देखना है। Shareware, commercial, proprietary, open source. और करेक्ट आंसर होता है आपका इस क्वेश्चन के लिए option number D, open source software है। इसका किसी भी पिछली क्लासेस में हमने देखा था, इस पे जो है किसी भी कंपनी का स्वामित्व नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, यानी कि आपको लाइसेंस नहीं खरीदना पड़ता इसको इंस्टॉल कराने के लिए। यह computer से हार्ड कॉपी उपलब्ध कराता है, यानी कि hard paper, email, fax, software, printer. आसान प्रश्न बहुत ही। तो हार्ड कॉपी यानी कि कागज़ का टुकड़ा जो होता है उस पर कोई भी चीज़ जो है computer से हमें जब प्राप्त होती है फिजिकली कागज़ पर, तो वो कौन प्रोवाइड कराता है? प्रिंटर प्रोवाइड कराता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक्सेल में बहुत सी वर्कशीटों को सिलेक्ट करने के लिए शीट टैब को क्लिक करते समय निम्न कुंजी का प्रयोग भी किया जाना चाहिए। यानी कि MS Excel आप यूज़ कर रहे हैं फॉर एग्जांपल। एक दिन मैंने ये भी कहा था जो हाउस वाइफ्स हैं उनके लिए या जो लोग computer पे ज़्यादा वर्क नहीं किए हैं, क्या घर पे अगर लैपटॉप computer या हो या कैफ़े में एक बार ज़रूर जो है एक घंटे के लिए बैठ के वर्ड देख लीजिए, एक्सेल देख लीजिए, कोई पढ़ाएगा नहीं, आप बस ओपन कर करके देखिए कि इसमें क्या क्या है एग्जैक्टली होता है, बहुत उससे हेल्प होगी आपकी। प्रैक्टिकली की हुई चीज़ें क्या भूलती नहीं है। तो आपको बहुत सारी वर्कशीट को सेलेक्ट करना है, तो शीट टैब को क्लिक करना है, लेकिन साथ में एक बटन और क्लिक करना होगा आपको, तब जो है वो सारे सेलेक्ट होंगे। Shift alt control insert.
और यहाँ पे जो करेक्ट आंसर होता है इस क्वेश्चन के लिए वो होता है आपका option number C, control button के साथ में आपको शीट टैब जो है वो क्लिक करना है। कल computer की क्लास बहुत ही एक स्पेशल क्लास होने वाली है। जो लोग computer से फैमिलियर होंगे उनके लिए वो क्लास शायद उतनी यूज़फुल नहीं होगी, पर जिन लोगों ने computer ज़्यादा यूज़ नहीं किया है, चलाया नहीं है, जैसे हाउस वाइफ्स हैं या फिर जो जिनके सिलेबस में कभी computer नहीं रहा है, उनके लिए पर्टिकुलर कल वाली जो क्लास होगी वो होगी। और मुझे पूरी उम्मीद है बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है, तो मिस मत करिएगा। और जिन लोगों को आता भी है ऑलरेडी वो चीज़ें, तो ऐसे लोगों के साथ शेयर करिएगा जो प्रिपरेशन कर रहे हैं एग्ज़ाम की, उन्हें ज़रूरत है और उनका बैकग्राउंड computer का नहीं रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं फटाफट से। computer कई तरह से डाटा मैनिपुलेट करते हैं, इस मैनिपुलेशन को क्या कहते हैं? Upgrading, processing, batching, utilising. और यहाँ पे करेक्ट आंसर होता है इस क्वेश्चन के लिए आपका ऑप्शन नंबर बी, प्रोसेसिंग। ठीक है, computer जो भी डाटा को यूज करता है उस पर प्रोसेसिंग करता है, जो भी कार्य करता है डाटा पे वो प्रोसेसिंग कहलाता है। सिंपल है ना। वीडियो अच्छा लग रहा हो तो फटाफट से लाइक कर दीजिएगा, शेयर भी कर दीजिएगा और चैनल पे न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस करिएगा ताकि आपको नोटिफिकेशंस मिल सकें। ऑल्सो हमारा दूसरा चैनल है Exam Dose, जहाँ पे क्लासेस चलती हैं, तो आप वहाँ पे भी सब्सक्राइब कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। विभिन्न चौड़ाइयों और लंबाइयों वाले बार्स और लाइनों वाले computer रीडेबल कोड ब्लैंक कहलाते हैं। मतलब क्या कहलाते हैं? आप लोगों ने देखा होगा कोई भी आप प्रोडक्ट खरीद के लाते हैं, कोई भी सामान खरीद के लाते हैं पैकेट वाला, या मॉल में कुछ खरीदते हैं, तो हर सामान के ऊपर ऐसे एक चिट लगी होती है या फिर उसी पैकेट में ही ऐसे बना रहता है। एक्चुअली ब्लैक कलर से, काले रंग से line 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 line, फिर कहीं पे चौड़ी, कहीं पे पतली, कहीं पे मतलब ऐसे खूब सारी लाइन बनी रहती है। ठीक है, ऐसे तो ये जो है क्या कहलाते हैं, बस यही आपको बताना है। ASCII code, magnetic tape, OCR scanner, barcode. तो जैसा कि नाम से ही पता चल रहा है, क्वेश्चन में ही हमें आंसर मिलता है, बार कोड कहलाता है। ठीक है, जिसको हर प्रोडक्ट का, हर पैकेट का एक अलग बार कोड होता है। वो देखने में शायद हमें एक जैसा लगे, लेकिन बार कोड रीडर यानी BCR, वो जो एक मशीन होती है छोटी सी लिए रहते हैं, उसको सामने लाते हैं प्रोडक्ट के और प्रोडक्ट की सारी डिटेल्स उसमें चली जाती है। तो इससे जो है उसे स्कैन किया जाता है और उसमें जो है उस प्रोडक्ट के बारे में सारी डिटेल्स जो है वो कहीं ना कहीं रहती हैं। हमें देखने में उन्हें हम उसे नहीं समझ सकते हैं, लेकिन स्कैन करके उसे समझा जा सकता है। ब्लैंक वॉइस डाटा को शब्दों में इंटरप्रेट कर सकता है जिसे computer समझ सकता है। Speech input hardware, talking software, word recognition software, speech recognition software.
देखिए, हम अक्सर computer से या फिर आप अपने मोबाइल से ही बहुत, जैसे गूगल को ही आप कमांड देते हैं तो बोल के देते हैं, एलेक्सा है, ठीक है, उसको भी बोल के देते हैं कमांड, या फिर कई बार आप अपना ऐसा पासवर्ड वगैरह कुछ लगा देते हैं कि जब तक आपकी वॉइस नहीं जाएगी तब तक जो है लॉक नहीं खुलेगा, ऐसा कुछ करके होता है, ठीक है। तो देखिए कॉमन सी बात है कि जब हम मुंह से बोलते हैं वो ध्वनि निकलती है, ध्वनि जो आवाज़ होती है, साउंड निकलता है, वो वेव्स के फॉर्म में होती है जो कि एनालॉग वेव्स होती हैं, ठीक है। computer क्या है? computer है, मोबाइल है, कुछ भी ऐसी चीज़ें, ये डिजिटल डिवाइस है, ये एनालॉग इंस्ट्रक्शंस को नहीं समझ सकते, सीधी सी बात, ये भौतिक इकाइयों को ऐसे डायरेक्टली नहीं समझ सकते। तो कुछ तो उसके अंदर ऐसा सिस्टम होगा जो इस एनालॉग सिग्नल को चेंज कर देता होगा डिजिटल सिग्नल में, सॉरी, और वो समझ जाता होगा। तो बस आपको यही बताना है कि वो कौन सी चीज़ होती है जो वॉइस डाटा को, यानी आवाज़ के रूप में मिले हुए डाटा को इंटरप्रेट करके computer को समझने योग्य बना सकती है। Speech input, talking software, word recognition software, speech recognition software. So यहाँ पे जो करेक्ट आंसर होता है वो होता है आपका option number D, speech recognition software. Next question देखेंगे। प्रोग्राम के लिए यह एक दूसरा शब्द हो सकता है, यानी कि प्रोग्राम को आप और क्या कह सकते हैं? सॉफ्टवेयर, डिस्क, फ्लॉपी, हार्डवेयर। मेरे ख्याल से सॉफ्टवेयर मैंने पढ़ाया था अच्छे से, तो थ्योरी पढ़ी थी हम लोगों ने इसकी, तो उसमें मैंने बताया था। प्रोग्राम कह सकते हम सॉफ्टवेयर कह सकते हैं। फाइन, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे जो कि नहीं है, I mean ख़त्म हो गए क्वेश्चन। ऑलराइट, सो मुझे पूरी उम्मीद है आपको क्लास पसंद आई होगी। कल की क्लास मिस मत करिएगा, छोटी सी रहेगी, सिंपल रहेगी, बट जिनका computer बैकग्राउंड नहीं है, फिर जिन्हें computer के बारे में प्रैक्टिकली ज़्यादा नॉलेज नहीं है, उनके लिए शायद कल की क्लास हेल्पफुल रहने वाली है। So thanks for watching, keep studying and bye bye.